Hello everyone, Study Today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में class 9 का English का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। class 9 के English के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं। आपके आने वाले Weekly Test के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साथ ही आपके फाइनल एग्जाम के लिए, फाइनल एग्जाम के लिए इस वीडियो में जो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके फाइनल एग्जाम के लिए। वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो को दोस्तों में शेयर करिएगा और लाइक करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। याद रखिएगा ये जो क्वेश्चन है इस वीडियो में आपके फाइनल एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है, who has written the autobiography my childhood. My childhood जो एक ऑटोबायोग्राफी है, इस ऑटोबायोग्राफी को किसने लिखा है? ऑप्शन देखिए, विक्रम सेठ, एपीजे अब्दुल कलाम, आइजैक असिमोव या डेबरो काउली। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम जी ने my childhood को लिखे हैं, तो ऑप्शन बी होगा right answer. Next question given है, Abdul Kalam's father's name was. Abdul Kalam ji के पिताजी का क्या नाम था? ऑप्शन देखिए, सैफुल्ला, जैनुलाब्दीन, कमालुद्दीन या नॉन ऑफ these. तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा एपीजे के अब्दुल कला-, एपीजे अब्दुल कलाम जी के पिताजी का नाम था जैनुलाब्दीन। जैनुलाब्दीन नाम था, याद रखना, ठीक है। तो जैनुलाब्दीन ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 गिवन है, Abdul Kalam's mother's name was. Abdul Kalam ji के माताजी का क्या नाम था? तो ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, यानी कि आसियम्मा। याद रखना आसियम्मा, अब्दुल कलाम जी के माताजी का नाम था आसियम्मा। ऑप्शन ए होगा right answer, option A Ashiamma. Next question given है question number 4, the high priest of Rameswaram temple, यानी कि रामेश्वरम जो मंदिर था उसके जो उच्च पुजारी कौन थे? रामेश्वरम मंदिर का जो उच्च पुजारी थे उनका नाम हमें बताना है। तो ऑप्शन गिवन है पाक्सी लक्ष्मण शास्त्री, रामानंद शास्त्री, अरविंदम या शिवा प्रकाशम। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा पाक्सी लक्ष्मण शास्त्री। पाक्सी लक्ष्मण शास्त्री हो जाएगा राइट आंसर। और याद रखना बाद में इनके पुत्र यानी कि रामानंद शास्त्री पुजारी बने। तो ऑप्शन ए होगा right answer Pakshi Lakshman Shastri. Ramanand Rameswaram temple के उच्च पुजारी थे। ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 को देखिए। क्वेश्चन नंबर 5 गिवन है, how old was Kalam when second world war broke out, यानी कि जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था कब हुआ था? 1939 को हुआ था द्वितीय विश्व युद्ध। तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय एपीजे अब्दुल कलाम जी के उम्र क्या था? ऑप्शन गिवन है 10 इयर्स, 8 इयर्स, 6 ईयर या 12 इयर्स। तो ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। जब द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ तब एपीजे अब्दुल कलाम का उम्र था 8 वर्ष, यानी कि ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 को देखिए, When do people starve and remain hungry, यानी कि लोग कब भूखे मरते हैं और भूखे ही रहते हैं। When do people starve and remain hungry, option को देखिए, during peace, during war, during silence या नॉन ऑफ दीज। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा ड्यूरिंग वार, यानी कि युद्ध के दौरान, युद्ध के दौरान लोग भूखे रहते हैं, युद्ध के दौरान लोग भूखे ही रहते हैं और भूखे ही मरते हैं। तो ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 7, according to James Kirkup what we defile, यानी कि जो जेम्स किरकुप है, जो लेखक है, उनके अनुसार व्हाट वी डिफाइल यानी हम किसको प्रदूषित करते हैं, किसको दूषित करते हैं, यानी कि हम किसको डैमेज द प्यूरिटी, यानी कि जो, जो पवित्र होता है उसको हम डैमेज करते हैं, किसको? ह्यूमन रेस को, ह्यूमन एक्टिविटी को, ह्यूमन अर्थ को या ह्यूमन सेक्रीफाइस को। तो राइट आंसर होगा ह्यूमन अर्थ को, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। ह्यूमन अर्थ को हम दूषित करते हैं, तो ऑप्शन सी होगा right answer. Next question given है question number 8, Ersama is a small town situated in, यानी कि एरसमा जो कि एक छोटा शहर है कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन को देखिए, coastal Orissa, coastal Tamil Nadu, Bay of Bengal या बॉम्बे हाई। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, कोस्टल ओरिसा में। कोस्टल ओरिसा में जो एरसमा एक छोटा सा शहर है वो स्थित है, तो ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 9 गिवन है, when did storm come in Orissa, यानी कि ओडिशा में जो तूफान आया था वो कब आया था, ओडिशा में तूफान कब आया था? ऑप्शन देखिए, on twenty seventh October 1999, on second January 2002, on twenty fifth December 1999, on fifteenth January 2002। Right answer होगा ऑप्शन ए होगा ऑन ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर 1999, यानी कि 27 अक्टूबर 1999 को ओडिशा में तूफान आया था, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, यानी कि अंतिम क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, ये लास्ट क्वेश्चन है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, और अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं, what is the speed of super cyclone in Orissa. Orissa में जो सुपर साइक्लोन आया था उसका स्पीड क्या था? ऑप्शन देखिए, 350 किलोमीटर पर आवर, 300 kilometre per hour, 250 kilometre per hour या 200 किलोमीटर पर आवर। तो राइट आंसर होगा 350 किलोमीटर पर आवर इसका राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। वीडियो को लाइक करिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये था अंतिम क्वेश्चन। Thank you.